बात करें यहाँ से अगर अब सोयाबीन की, तो सोयाबीन का जनवरी वायदा देख रहे हैं तिरसठ सौ दस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, तिरसठ सौ छत्तीस का हाई लगा चुका है, पौने एक फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का जनवरी वायदा आज तिरसठ सौ के ऊपर निकला है एक बार फिर से। जो सोयाबीन पिछले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन से बासठ सौ पर अटका हुआ था, बासठ सौ पर स्टक हो गया था, अब उसी सोयाबीन में तिरसठ सौ के ऊपर का स्तर देखने को मिल रहा है। पौने एक फीसदी की तेजी आज बनती नजर आई है। आपको बता दें कि हाजिर में सोयाबीन की जो मांग है वो थोड़ी तेज हुई है और उपलब्धता काफ़ी कम है, क्योंकि किसानों को अब उनकी लागत के अनुसार दाम नहीं मिल रहा है। किसानों को उम्मीद थी दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार जाएगी सोयाबीन तो उसको निकालेंगे तो उसको बेचेंगे, लेकिन अब किसान एक बार फिर से स्टॉक करके चल रहे हैं, होल्ड करके चल रहे हैं अपनी सोयाबीन को, क्योंकि उन्हें मंडियों में सोयाबीन का वाजिब दाम अभी नहीं मिलता नजर आ रहा है। क्योंकि साल 2021 में हमने देखा था कि सोयाबीन किसानों ने दस दस हज़ार रुपये क्विंटल का बीज खरीद कर बुआई की थी, जिसकी वजह और उनको इतनी लागत अभी तक नहीं मिल पाई है पूरे साल 2021 के सीज़न में, जिसकी वजह से अब सोए अब जो सोयाबीन के किसान हैं वो एक बार फिर से निचले स्तर पर सोयाबीन की बिकवाली करने से बच रहे हैं, वो अभी एक बार फिर से स्टॉक करके चल रहे हैं। दूसरा, प्लांटों में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो थोड़ी तेज हुई हैं, सड़सठ सौ अड़सठ सौ देखने को मिली हैं। हालांकि जो प्लांट हैं सोयाबीन के वो अपनी क्षमता के आधे से भी कम आधे से भी कम क्षमता पर चल रहे हैं, लेकिन जब मांग है तो प्लांट चलेगा ही, और जब प्लांट चलेगा तो कीमतें, जब डिमांड रहेगी तो कीमतें ऊपर जाएंगी ही जाएंगी, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि प्लांटों की भी जो कीमतें हैं सोयाबीन की वो भी तेजी की अभी और देखने को मिल रही हैं। महाराष्ट्र की लातूर कीर्ति प्लांट में सोयाबीन का भाव, सोयाबीन प्लांट का भाव 6700 के ऊपर का देखने को मिल चुका है। और दूसरा इंदौर में, इंदौर में भी देखा है कि हाजिर में इंदौर में सोयाबीन की जो डिमांड है, फिजिकल डिमांड, वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोयाबीन को एकदम से सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। वहीं बात करें अगर विदेशों की, तो विदेशों में भी सोयाबीन में तेज़ी का ही रुझान बताया जा रहा है। यूएस सोयाबीन तेज़ी की ओर जाती हुई नज़र आ रही है। साउथ अमेरिका में जो मौसम है वो सोयाबीन के अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल है। ब्राज़ील हुआ, अर्जेंटीना हुआ, यहाँ पर हॉट वेदर कंडीशंस देखने को मिल रही हैं। हालांकि बीच में बारिश भी हुई थी ब्राज़ील में, जिसकी वजह से सोयाबीन की फसलों को कुछ सपोर्ट मिला था, जो थोड़ी बहुत फसलें थोड़ी अच्छी हुई थी, लेकिन फिर से वहाँ पर जो गर्म तापमान है वो ज़्यादा देखने को मिल रहा है। वेदर कंडीशन हॉट बताई जा रही है, वहाँ पे ज़्यादा गर्मी बताई जा रही है, मौसम अनुकूल नहीं है बिल्कुल भी सोयाबीन के वहाँ पर, जिसकी वजह से वहाँ पर सोयाबीन का जो उत्पादन है वो प्रभावित हो सकता है। हालांकि अभी तक जो पूरी पिक्चर है वो क्लियर नहीं हो पाई है विदेशों में इस वेदर कंडीशन के चलते। लेकिन अमेरिका में सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी है, वहाँ पे मक्का की कीमतों में भी तेज़ी है और गेहूँ की कीमतों में भी तेज़ी है। और भारत खाद्य तेलों में पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं बना है। भारत अपनी ज़रूरत का बहुत बड़ा हिस्सा विदेशों से तेलों का आयात करता है, जिसकी वजह से अगर विदेशों में मंदी तेज़ी रहती है तो उसका असर भारत में भी देखने को मिलता है। और इसी का ही असर हम देख रहे हैं कि भारत में सोयाबीन की जो प्रोडक्ट, सोयाबीन का जो उत्पादन है कितना भी हो जाए, अभी हाल फिलहाल में पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा बताया जा रहा है, लेकिन जो खपत है वो उससे भी ज़्यादा है, जिसकी वजह से आयात करना ही पड़ेगा। और अगर आयात होगा, अगर विदेशों में तेज़ी रहेगी तो घरेलू में भी तेज़ी बनती नजर आएगी। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन साल 2022 में अच्छे रिटर्न देती नजर आ सकती है। हालाँकि सोयाबीन में अभी निचले स्तर भी दिखने वाले हैं, बहुत जल्द सोयाबीन में गिरावट भी देखने को मिलेगी। जैसे ही सरसों की आवकें आनी शुरू हो जाएंगी मंडियों के अंदर, सोयाबीन की कीमतें धड़ाम जाती नजर आएंगी। नीचे में साढ़े चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार तक जाती नजर आ सकती हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स रहेंगे। अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन के साढ़े चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार के जो लेवल्स हैं वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स रहेंगे। लेकिन छः महीनों के अंदर अंदर सोयाबीन साल 2022 में छः महीनों में सोयाबीन आठ हज़ार तक के भी दाम, दाम दिखा सकती है, आठ हज़ार तक की भी लेवल्स फ़ायदा में दिखा सकती है। वहीं लंबी अवधि की बात करें तो एक साल में, साल यानी कि साल 2022 में, पूरे साल 2022 में सोयाबीन की कीमतें दस हज़ार तक जाती नज़र आ सकती हैं। हो सकता है कि सोयाबीन दस हज़ार तक के स्तर दिखा दे वायदा बाजार के अंदर, ऐसा हमारे एक्सपर्ट मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा का मानना है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में मिला जुला सा रहेगा। जब सरसों की आवकें आएंगी तब थोड़ा डाउन जाएगा, उसके बाद से कुछ उठने की संभावना जताई जा रही है हमारे एक्सपर्ट्स द्वारा।